नमस्कार दोस्तों, devruchiblog में आपका स्वागत है। तो आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ मटर के छोले की रेसिपी। तो चलिए शुरू करते हैं, इसे कैसे बनाते हैं। तो यहाँ पे ले लिया है एक पैन ले लीजिए या कुकर या कढ़ाई, जो भी चाहे वो ले लीजिए, और उसमें तेल डालना है और उसमें डालनी है प्याज। तो प्याज हमने यहाँ पे मोटी-मोटी काट रखी है और प्याज को हल्का सा सॉफ्ट होने तक भून लेना है, ज़्यादा प्याज को नहीं भूनना है। और इसमें ऐड कर दिए हैं अब हमने टमाटर। तो टमाटर को भी बड़े-बड़े पीसेस में काट लिया है और इसको भी हल्का सा सॉफ्ट होने तक ही भूनना है। इसके बाद डाल देना है यहाँ पे अदरक। तो अदरक को हल्का सा कूट लिया है और उसके बाद हमें ऐड करने हैं यहाँ पर मसाले। तो मसालों में मैं ले रही हूँ lal mirch आधी चम्मच, आधी चम्मच है dhania पाउडर और आधी चम्मच है, आधी चम्मच से थोड़ा सा कम है haldi, और थोड़ा सा लिया है यहाँ पे गरम मसाला और आधी चम्मच के करीब है चाट मसाला। तो ये देखिए, ये टमाटर और प्याज जो है वो सॉफ्ट हो चुके हैं। अब इसमें ऐड कर दूंगी मैं सारे सूखे मसाले। तो मसालों को भी अच्छे से तीस सेकंड के करीब या एक मिनट के करीब भून लेना है और उसमें डाल देनी है मटर और आलू। तो आलू को ज़्यादा मोटे-मोटे पीसेस में मत काटिएगा, थोड़े छोटे-छोटे पीस काटिएगा और मटर भी जितनी आप चाहे उतनी डाल सकते हैं इसमें। तो और इनको अच्छे से मिक्स करके और इसमें लास्ट में अपने टेस्ट के अनुसार namak डाल देना है। तो यहाँ पे मैं namak को ऐड कर चुकी हूँ। इसके बाद थोड़ा सा इसे मिक्स करूँगी और थोड़ा सा इसमें आधी कटोरी के करीब पानी डाल के और इसे ढक के रख दूँगी। तो पानी बहुत कम ही डालिएगा, जिससे कि बस ये गलने लायक पानी ऐड करना है इसमें। और ये देखिए गाइस, ये छोले जो है मेरे बन के रेडी हो चुके हैं एकदम। आप चाहें तो इन्हें ऐसे भी खा सकते हैं और चाहें तो पूड़ी या पराठे के साथ भी फिर काफ़ी टेस्टी लगते हैं। लास्ट में इसमें ऐड कर दिया हमने हरा dhania. तो आप लोग को ये वीडियो कैसी लगी प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करिएगा। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन ज़रूर दबा दीजिएगा, जिससे मेरी videos की नोटिफिकेशंस आपको सबसे पहले मिल सके। तो ये देखिए गाइस, thank you.